Good morning students. Today we'll do the reading of the lesson Kaam Bani Pehchan, Lesson 3, Class 4, Vitaan Book. काम बनी पहचान। कक्षा चार में आज विशेष चहल पहल थी। बच्चों को शैक्षणिक भ्रमण पर प्रदर्शनी में ले जाया जा रहा था। बच्चों, प्रदर्शनी में बिल्कुल शोर नहीं करना, कतार बनाकर चलना, शिक्षिका ने बच्चों को समझाया। मैम, वहाँ कौन सी प्रदर्शनी लगी है? नवल ने पूछा। वह कल स्कूल नहीं आया था। प्रदर्शनी उन महान लोगों की है जिन्होंने स्वयं परेशानी उठाकर समाज की भलाई का काम किया है, शिक्षिका ने बताया। मस्ती करते हुए बच्चे बस से प्रदर्शनी भवन पहुँचे। बच्चों, एक दूसरे के पीछे खड़े होकर रेल बनाओ, देखो कोई छूट ना जाए। शिक्षिका के निर्देश का बच्चों ने पालन किया। एक बड़े से हॉल में बच्चों की रेल पहुंची। वहां लाइन से बड़ी बड़ी प्रतिमाएं और सूचना पट पर उनके बारे में लिखा था। आपको प्रतिमाओं के नाम और उनकी जानकारियों को विशेष रूप से पढ़ना है, कहते हुए शिक्षिका उन्हें पहली प्रतिमा के पास ले गई। सूचना पट पर प्रतिमा का नाम, जन्म, काम आदि जानकारी लिखी थी। बच्चों ने उसे पढ़ना शुरू किया। नाम डॉक्टर वर्गीस कुरियन, जन्म 26 नवंबर 1921। If you have to read in Hindi, then it is 26 नवंबर 1921। स्थान कोझिकोड, केरल। अन्य नाम मिल्कमैन, श्वेत क्रांति के जनक। वर्गीस कुरियन भारत सरकार की एक परीक्षण योजना में काम करने सन 1949 सन उन्नीस सौ उनचालीस में गुजरात गए। वहाँ किसानों की दयनीय हालत को सुधारने के लिए सन 1953 सन उन्नीस सौ तिरपन में अमूल डायरी शुरू की। इससे किसानों को दूध का उचित मूल्य मिलने लगा। डॉक्टर कुरियन के प्रयास से हमारा देश दूध का निर्यात करने लगा। ये मिल्कमैन के नाम से जाने जाते हैं। So you have to learn the Hindi numbers, okay, for 1949 उन्नीस सौ उनचालीस, 1953 सन उन्नीस सौ तिरपन।
जानकारी पढ़कर बच्चों ने तालियाँ बजाई और आगे बढ़ गए। दूसरे नंबर पर पहाड़ खोदते एक आदमी की प्रतिमा बनी थी। बच्चे उसके बारे में अनुमान लगाकर पूछने लगे। शिक्षिका ने मुँह पर उंगली रखते हुए चुप रहने का संकेत किया। निवेदिता, अब आप जानकारी पढ़कर सबको सुनाओ। शिक्षिका की बात सुनकर निवेदिता आगे आई और बताना शुरू किया। ये है फाउंटेन मैन। की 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 दबे स्वर में सब हंसने लगे। फाउंटेन मैन नहीं, माउंटेन मैन लिखा है। बेटा, ध्यान से और पूरा पढ़कर सुनाओ, शिक्षिका ने सुधारा।
नाम दशरथ मांझी, जन्म 14 जनवरी 1929, 14 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस, स्थान कलराव गाँव, बिहार, अन्य नाम माउंटेन मैन।
इनके गाँव में बिजली और पानी की व्यवस्था नहीं थी। ये जिस गाँव में रहते थे वहाँ से शहर जाने के लिए एक पहाड़ पार करना पड़ता था। उचित समय पर चिकित्सा सुविधा न मिलने पर गाँव वालों की मृत्यु भी हो जाती थी। ऐसा ही हादसा इनकी पत्नी के साथ भी हुआ। तब ये अकेले ही पहाड़ काटकर रास्ता बनाने के लिए निकल पड़े। बाईस ट्वेंटी टू बाईस वर्षों के अथक परिश्रम के बाद ये पहाड़ काटकर रास्ता बनाने में सफल हुए, निवेदिता ने पढ़कर सुनाया। मैंने अपनी हिंदी की किताब में एक कहावत पढ़ी है, अकेला चना बाढ़ नहीं फोड़ सकता। लेकिन दशरथ मांझी ने ये कहावत गलत साबित कर दी, रागिनी ने कहा। उसकी बात सुनकर शिक्षिका मुस्कुरा दी। बच्चों ने प्रदर्शनी में मेट्रोमैन, मिसाइल मैन, वाटरमैन आदि के बारे में भी जाना। इन महान लोगों के बारे में बात करते हुए बच्चे वापस बस में आ गए। बच्चों, आपको प्रदर्शनी कैसे लगी? बच्चों को बच्चों का उत्साह देखकर शिक्षिका ने पूछा। बहुत अच्छी मैम, सबने कहा। मुझे तो मेट्रोमैन श्रीधरन अच्छे लगे क्योंकि उनकी मेहनत और बुद्धिमानी से मेट्रो रेल चल पाई, मोहिता बोली। और मुझे मिसाइल मैन एपीजे अब्दुल कलाम, वे बच्चों को बहुत प्यार करते थे। उनकी वजह से हमारा देश विज्ञान के क्षेत्र में आगे बढ़ सका, रोहन ने अपनी पसंद बताई। मैम मैम मुझे तो वाटरमैन राजेंद्र सिंह के बारे में जानकर अच्छा लगा। उन्होंने जोहड़ से जल संकलन करके राजस्थान की पानी की समस्या को दूर किया। निवेदिता की बात सुनकर अन्य सभी बच्चे अपनी अपनी पसंद बताने लगे। बस शोर से भर गई। शिक्षिका ने सबको चुप कराकर पूछा, तो आज की प्रदर्शनी से हमने क्या सीखा?
आज हमने जाना कि दूसरों की परवाह करना ही हमें महान बनाता है, नवल ने गंभीरता से कहा। काम से ही हमारी पहचान होती है, रेवती बोली, और नया नाम भी मिलता है। निवेदिता की बात सुनकर सब फिर हंस पड़े। So very beautiful lesson. Read one or two times. If you still have any pronunciation doubt, just comment me. I'll try to explain you. Thank you students.